आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आज के क्वेश्चन में हमसे ये बोला गया है what are pathogenic pathogenic और MICROORGANISM. हमें बताना है pathogenic MICROORGANISM कौन से होते हैं। तो दोस्तों pathogenic MICROORGANISM बेसिकली हम कह सकते हैं वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनके अंदर कैपेबिलिटी होती है कि वो क्या कर सकें, किसी भी इंसान को बीमार कर सकें या फिर डिसीज कॉज कर सकें। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि वो microorganism those are capable of causing disease in a host microorganism. तो हम कह सकते हैं कि बेसिकली वो जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उसे हम कह सकते हैं pathogenic MICROORGANISM. बेसिकली ये क्या होते हैं, बहुत ही टाइनी ऑर्गेनिज्म होते हैं, हम कह सकते हैं बहुत ही टाइनी रहते हैं और इतने टाइनी रहते हैं कि हम इसे हमारी नेकेड आई के थ्रू नहीं देख सकते हैं। हमें बेसिकली लाइट माइक्रोस्कोपी के थ्रू ही ये जो MICROORGANISMS होते हैं वो विजिबल हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि माइक्रो MICROORGANISMS जो हों वो पैथोजेनिक भी हों, कुछ ऐसे होते हैं जो हमारे लिए बेनिफिशियल भी होते हैं। अगर हम pathogenic MICROORGANISM की बात करें तो वो कौन से हो सकते हैं, फॉर एग्जांपल बैक्टीरिया, बैक्टीरिया हो सकता है फॉर, जो बहुत सारे डिसीजेस कॉज करता है। इसके अलावा अगर हम बात करें फॉर एग्जांपल जैसे मैं बताऊं सेलमोनेला टाइफाई, ये भी एक MICROORGANISM है जिसकी वजह से ह्यूमंस में टाइफाइड की डिसीज़ होती है, तो ये भी एक pathogenic MICROORGANISM की कैटेगरी में आता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।